मैं क्रेट के बारे में आपको कुछ बताना चाहूंगा अक्सर ब्राउन कोब्रा के बारे में तो लोग जानते ही हैं यह सुस्त हो गया काफी दोस्तों इसके बारे में मुझे आपको जरूर बताना था यह है क्रेट क्रेट भी बोलते हैं लोकल भाशा में क्रेट यह कॉमन इंजिन क्रेट इसका पूरा नाम है और यह साब देखने में छोटा है इसकी लेंथ आम तोर पर जो रहती है वह करीब चार फिट तीन से चार फिट लेगे मैंने पाच फिट तक क्रेट देखे हैं दोस्तों यह साब अक्सर लोग शायद इसको पनिया समझते हों या इसको नॉर्म समझते हों और इसके ज्यादा करीब चले जाते हैं हाला के इस साब में दो चीजें है पहले चीजिज यह है कि ये फोभी है और यहा है कि इससाम बहुत जयदा शर्मिला होता है अगर आप इसके पास में जाते हैं तो यह आप 500 में जाते हैं तो यह papers上 हमला नहीं करेगा बलकि यह तरदार होता है और इतना ही नहीं बलकी यह इसलीए भ carbon इंटिव belonging यह हैं इसलीए कि यह पाले Colorado नहीं जाते हैं पाले लंख कर रात-बल रक्टाए म advice हैton आप देख सकते हैं यह कितना सुष्च्ण हिए मारे जो काटे जाने वाला इनसान बहुत कमी बचता है तो दोस्तों कोब्रा से ज़्यादा खतनाक होता है यह क्रेट इसलिए आप इसके पहिशान कर लें इसके पहिशान कर लें आप लोग यह इस तरहında है ब्राउन और ब्लैक भी रहता है लेकिन कॉमन बाद यह रहती है कि यह आप सफेध धारी देख रहे हैं यह सफेध धारी यह तरह से पड़ी होंगी ठीके दोस्तों यह इसकी पहचान है तो कभी भी अगर आप को दिखाए दे साप तो उससे दूर रही है और लेकिन घरबाने के बाद नहीं है क्योंकि यह साब बहुत ही कम काटता है उसकी वज़े यहीं कि बहुत चरमीला और बहुत ही जाए डरकोक होता है थांक्यू वरी मैस दस्टो